StudyIQ IAS, अब तैयारी हुई अफोर्डेबल।
हेलो दोस्तों, बहुत बहुत स्वागत है आपका StudyIQ के यूट्यूब चैनल पे। मेरा नाम है चंदन शर्मा और आज के इस पर्टिकुलर सेशन में मैं आप सभी का हार्दिक स्वागत करता हूं। दोस्तों, एक बहुत important survey recently Ministry of Statistics and Programme Implementation ने कंडक्ट किया, जो कि भारत की अर्थव्यवस्था के लिए एक बहुत ही इंपॉर्टेंट एक्सरसाइज है। इस सर्वे में हमें कई सारे ऐसे डेटा पॉइंट्स मिले हैं जो हमारी पॉलिसी मेकर्स को कई ऐसे ज्ञान की कुछ बातें हाईलाइट करवा सकते हैं, जिससे कि बेहतर नीतियां बनाई जा सकती हैं। मैं बात कर रहा हूं national household consumption expenditure survey की, जिसकी 2022 एंड 2023 का जो एडिशन है वो कंप्लीट हो चुका है और इसने काफ़ी सारी रिवीलिंग इंफॉर्मेशन हम सबके सामने प्रकट की है, जिससे हमें पता लग रहा है कि actually we are entering into new India और हमारा भारत बदल रहा है, specially if we compare the situation from 1999 to 2000, right. तो बहुत ज़रूरी है इस सर्वे के बारे में जानना, हमारी इकोनॉमी को समझने के लिए, हमारे नए युग को समझने के लिए, राइट। चाहे आप पॉलिसी मेकर्स हैं या आम व्यक्ति हैं, तो हमें अपने बारे में भी पता होना चाहिए कि किस प्रकार से अलग-अलग कमोडिटीज़ के ऊपर हम कंजम्पशन पर पैसा खर्च रहे हैं, राइट। तो जो रीसेंट डाटा आया है ये यूपीएससी एस्पिरेंट्स के लिए तो बहुत इंपॉर्टेंट है, अदर देन that जो भी स्टेट सिविल सर्विसेज की तैयारी कर रहे हैं उनके लिए भी इंपॉर्टेंट है, इवन आरबीआई, नाबार्ड और कई ऐसे एग्जाम्स जो तैयार कर रहे हैं, it's very important that you cover this particular session और इससे मिलने वाली जो सबसे इंपॉर्टेंट जानकारी है उसको अच्छे से प्रिपेयर करें। तो आज के इस सेशन में इस सर्वे से मिलने वाले पांच पॉइंट्स के ऊपर हम फोकस करेंगे। पॉइंट नंबर वन है कि किस तरीके से फूड के ऊपर पिछले 20 सालों में हमारी कंजम्पशन पैटर्न में बदलाव आया है। सेकेंडली, फूड में अगर बदलाव आया है तो विद इन फूड हम किस तरह का खाना खा रहे हैं, ठीक है, कि फूड हमारी इनकम या हमारे एक्सपेंडिचर का कितना प्रोपोर्शन बनाता है, right. And on top of it अगर लेट्स से हम खाने के ऊपर खर्च कर रहे हैं तो हम किस तरह का खाना प्रेफर करते हैं, वेजिटेरियन फूड प्रेफर कर रहे हैं या हम प्रोटीन वाले फूड जैसे कि मिल्क, एग, मीट, इन सब चीज़ों की तरफ आगे बढ़ रहे हैं। तो ये भी जानना ज़रूरी है, इससे भी हमें अपनी अर्थव्यवस्था एंड socioeconomic indicators के बारे में जानकारी मिलती है। इसी के साथ साथ आप सभी जानते हैं कि RBI and monetary policy committee, right, ये रेपो रेट्स को एडजस्ट करती है। रेपो रेट बेसिकली क्या है, आप इसको ऐसा समझ सकते हैं कि बैंक के इंटरेस्ट रेट्स जो हैं वो आरबीआई की पॉलिसी से थोड़ा सा चेंज होते हैं, which is repo rate के चेंज होने से बैंक के रेट्स भी चेंज होते हैं, राइट। तो अगर आरबीआई महंगाई को कंट्रोल करना चाहता है तो वो क्या करता है, रेपो रेट बढ़ा देता है। क्यों बढ़ाता है ये मैं डिटेल में अभी एक्सप्लेन करूंगा कि क्यों रेपो रेट को बढ़ाया जाता है और इसके बढ़ने से बैंक के रेट्स के ऊपर क्या फर्क पड़ता है, राइट। एंड आरबीआई देखता है एक बास्केट ऑफ गुड्स को, ठीक है। तो ये बास्केट ऑफ गुड्स को लास्ट हमने 2011-12 में अपडेट किया था। क्या समय आ चुका है कि इसको हम दोबारा अपडेट करें? क्योंकि इन बास्केट ऑफ गुड्स में अगर हमने महंगाई के स्तर को समझना है तो ऐसा थोड़ी ना है कि हम ऐसी चीजें उस बास्केट ऑफ गुड्स में डालते हैं जो ज्यादा लोग यूज ही नहीं करते, राइट। मान लीजिए हमने टेस्ला की गाड़ियों को उस बास्केट ऑफ गुड्स में डाल दिया, टेस्ला की गाड़ियाँ विरले लोगों के पास होती हैं और टेस्ला की गाड़ी की अगर प्राइस दुगनी हो जाए तो क्या ये हम कह सकते हैं कि महँगाई बहुत ज्यादा बढ़ गई, दुगनी हो गई महँगाई, hundred percent inflation? Not at all, right. तो यहाँ पर वो कमोडिटीज होती हैं, वो गुड्स एंड सर्विसेज होते हैं जो ज्यादातर लोग यूज करते हैं और उनके यूजेज के हिसाब से उनको वेटेज दी जाती है, राइट। तो ये चीज हमने 2011-12 में एक्सरसाइज की थी, 10 साल से ज्यादा बीत चुके हैं, तो क्या समय आ गया कि इसको अपडेट करें और क्या ये रीसेंट सर्वे हमें इस चीज की इंडिकेशन दे रहे हैं, हम इसके ऊपर भी पॉन्डर अपॉन करेंगे। फिर हम कुछ कॉन्सेप्ट्स को समझेंगे that what is imputed and non imputed you know value of monthly per capita consumption expenditure, इसका मतलब क्या होता है और इससे हमें क्या पता लग रहा है अबाउट द इनइक्वालिटी, ठीक है। इनइक्वालिटी के बारे में हमें यहाँ पर एक डाटा पॉइंट मिलेगा एंड अलॉन्ग विद दैट अलग अलग स्टेट्स में स्टैंडर्ड ऑफ लिविंग में क्या डिफरेंस आ रहा है, किस प्रकार से you know state wise and region wise inequality हमें देखने को मिलती है, we will focus on that, right. So start करते हैं आज के सेशन को विदाउट वेस्टिंग एनी टाइम। अगर आपको ये पीडीएफ चाहिए तो C S live group on Telegram यहां से आप डाउनलोड कर सकते हैं। मेरे साथ कनेक्ट होना चाहते हैं तो इंस्टाग्राम पर हेलो डॉट चंदन शर्मा पर मेरे साथ जुड़िए and at the rate hello Chandan ये टेलीग्राम पर मेरा पर्सनल हैंडल है, you can connect with me there as well. और अगर यूपीएससी से रिलेटेड, हमारे कोर्सेज से रिलेटेड आपकी कोई भी क्वेरी है तो आप पूछ सकते हैं, राइट। आप में से जो लोग 2024 के प्रीलिम्स की तैयारी कर रहे हैं उनके लिए स्टडी आईक्यू का एसआईपी प्लस प्रोग्राम एक क्रैश कोर्स है जो आपके पूरे सिलेबस की रिविजन और कंसोलिडेशन में हेल्प कर सकता है। हम पूरे सिलेबस को प्रीलिम्स के पॉइंट ऑफ व्यू से अच्छे से रिवाइज करेंगे थ्रू लाइव क्लासेस और हर लाइव क्लास के बाद आपका एक सेक्शनल टेस्ट होगा। सेक्शनल टेस्ट की प्रैक्टिस से आपको पता लगेगा कि आपको कहां-कहां इंप्रूवमेंट्स करनी है और कैसे आप अपनी प्रिपरेशन को और पॉलिश कर सकते हैं। सीसैट की भी वर्कशॉप्स होंगी सो दैट टू इंश्योर कि सीसैट में आप डिस्क्वालीफाई ना हो और सीसैट के full length test along with GS full length test भी इसमें आपको मिलेंगे। कुछ ई बुकलेट्स भी आपको प्रोवाइड की जाएंगी on your portals so that बहुत सारी इंफॉर्मेशन को क्विकली आप रिवाइज कर सकें through the ready reference data which will be provided to you in your e booklets. C S live code को यूज करने से इस कोर्स को आज के दिन ऑन लीप ईयर सेल आप सिर्फ चार हजार रुपए की वैल्यू पर परचेज कर सकते हैं, राइट। और पूरा का पूरा सिलेबस इसमें आपका थर्टीएथ अप्रैल तक कंप्लीट हो जाएगा, यानी कि 25 दिन मई के आपके पास रहेंगे for your effective revision, right. तो अच्छा खासा समय आपकी सेल्फ स्टडी के लिए भी इसमें आपको मिल जाएगा। तो चलिए स्टार्ट करते हैं and let us understand about what this consumer expenditure survey is all about. सबसे पहले देखो एक बेसिक प्रेमाइस इसके बारे में बता दूं, ठीक है। ये एक सर्वे जो है ये ऐसा सर्वे नहीं है कि हर साल या हर महीने इसको कंडक्ट किया जाता है। ये एक ऐसा सर्वे है जो पांच साल में एक बार कंडक्ट होता है and for that reason it is often called as quinquennial सर्वे। क्विनक्वेनियल मतलब पांच साल में एक बार होने वाली चीज। इस सर्वे को कंडक्ट किया जाता है बाय नेशनल स्टैटिस्टिकल ऑफिस। दरअसल पहले के समय पर NSSO was the organisation, that is National Sample Survey Organisation, जो Ministry of Statistics and Programme Implementation के अंडर ही काम करती थी। लेकिन 2019 में सेंट्रल स्टैटिस्टिक्स ऑफिस और एनएसएसओ को कंबाइन करके एक सिंगल ऑफिस बना दिया गया है, that is National Statistical Office. और इसी का काम है कि Consumer Expenditure Survey के डाटा को कंपाइल करे और उसके बाद डाटा को रिलीज करे, पब्लिश करे, राइट। तो इस सर्वे के अंदर बेसिकली <clears throat> आप और हम जैसे जो आम कंज्यूमर्स हैं, इनके बारे में हमारे जो कंजम्पशन के स्पेंडिंग पैटर्न्स हैं कि हम कितना पैसा खाने के ऊपर खर्च करते हैं, कितना पैसा एजुकेशन के ऊपर खर्च हो रहा है, कितना पैसा मेडिकल सर्विसेज के ऊपर, क्लोथिंग एंड फुटवेयर के ऊपर, कितना पैसा पान, इंटॉक्सिकेंट्स और इस तरह की दूसरी चीज़ों पर खर्च हो रहा है, तो ये पैटर्न को स्टडी किया जाता है, राइट। एंड इस पैटर्न के अंदर urban areas and rural areas को सेपरेटली भी स्टडी किया जाता है एंड फिर नेशनल ओवरऑल एवरेज भी निकाली जाती है। स्टेट वाइज कंपैरिजन भी होता है, तो काफी कॉम्प्रिहेंसिव और डिटेल्ड सर्वे है जिससे भारत के अलग अलग क्षेत्रों में, अलग अलग कस्बों में, राज्यों में, शहरों में और गांवों में क्या कंजम्पशन पैटर्न्स हैं उसकी इंफॉर्मेशन हमें यहां पर मिलती है, राइट। सो इसी के साथ साथ इस सर्वे के द्वारा फाइनल जो रिजल्ट निकलता है उसमें ये रिलीज करते हैं monthly per capita consumer expenditure, कि हर महीने एक व्यक्ति अपनी कंजम्पशन पे, यानी कि चाहे वो फूड की कंजम्पशन हो, एक एजुकेशन की हो, वो मंथली बेसिस पे हर व्यक्ति कितना पैसा खर्च करता है, ठीक है। तो आम you know average रूप से एक व्यक्ति मंथली बेसिस पे कितना खर्चा कर रहा है और किन चीजों पे कर रहा है, वो इस सर्वे से हमें मालूम पड़ जाता है। अब इसकी अपनी रेलिवेंस है, काफी ज्यादा सिग्निफिकेंस है, ठीक है। वो पांच डेटा पॉइंट्स को बताने से पहले इसकी सिग्निफिकेंस जाननी जरूरी है। ये सिग्निफिकेंस ऐसा है कि इससे हमें डिमांड डायनामिक्स पता लगते हैं इकोनॉमी के, राइट। मान लीजिए कि आपको पता लगता है कि एकदम से एजुकेशन के ऊपर ज्यादा खर्चा कर रहे हैं लोग, राइट, तो उससे एक इंडिकेशन मिलती है कि ठीक है एजुकेशन की डिमांड है, तो जो निर्माता हैं और जो सर्विस प्रोवाइडर्स हैं वो अकॉर्डिंगली अपने प्रोडक्ट्स को बना सकते हैं। जैसे कि ऐसे ऐसे केस में एडटेक सेक्टर काफी ज्यादा बूम कर जाता है, राइट। इसी के साथ साथ जो लोगों की प्रायोरिटीज हैं वो कैसे शिफ्ट हो रही हैं in the basket of goods and services, उसके बारे में भी पता लग जाता है। फॉर एग्जाम्पल अगर पता लगे कि सीरियल्स की सीरियल्स की जगह, सीरियल मतलब वीट राइस की जगह जो कंजम्पशन है वो एग्स की तरफ या फिर प्रोटीन रिच फूड की तरफ, राइट, वो ज्यादा इंक्रीज हो रही है, तो इससे पता लगता है now people are more aware about their nutrition, right, और they want to consume more nutritious food, right. तो ये इंफॉर्मेशन इससे पता लग सकती है। इसी के साथ साथ कुछ स्ट्रक्चरल एनॉमलीज के बारे में पॉलिसी मेकर्स को पता लग जाता है एंड टाइमली इंटरवेंशन भी हो सकती है। एनॉमली जैसे कि मान लीजिए कि सरप्राइजिंगली एक ऐसा क्षेत्र है, एक ऐसा कस्बा है जहां पर पान और इंटॉक्सिकेंट्स, टोबैको, इन सब की कंजम्पशन एकदम से पता लगता है एबनॉर्मली बढ़ी हुई है in comparison to the national average and in comparison to the usual expenditure percentage, right. तो ये इस बात का इंडिकेशन है कि लोग पान, इंटॉक्सिकेंट्स ये कहीं ना कहीं ज्यादा कंज्यूम करना शुरू हो गए हैं। तो आने वाले समय में यहाँ पर फिर हेल्थ पर भी ज्यादा एक्सपेंडिचर होगा लोगों का, क्योंकि इन सारी चीजों को ऐसा तो है नहीं कि ये संजीवनी बूटियां हैं और आपकी सेहत बहुत ज़्यादा इंप्रूव हो जाएगी। ऑब्वियसली बीमार पड़ने वाले हो, राइट, डिजीज बर्डन ऐसे क्षेत्रों का बढ़ेगा, तो पॉलिसी मेकर्स को ऐसी एनॉमलीज ठीक करने का भी मौका मिलता है, अपॉर्चुनिटी मिलती है एंड बिफोर हैंड एक इंडिकेशन मिल जाती है, right. So this is another advantage and significance. Along with this, service providers and goods के मैन्युफैक्चरर्स को, you know, they get to know the demand dynamics and accordingly they can plan their products and services. On top of it, GDP के बेस को कैलकुलेट करने में और दूसरे तरह के मैक्रो इकोनॉमिक इंडिकेटर्स को एडजस्ट करने में it goes a long way. जैसे कि जीडीपी कैलकुलेशन में क्या है, 2011-12 इज द बेस ईयर, ठीक है। अब जीडीपी को हम जब भी कहते हैं कि हमें 8% ग्रोथ चाहिए या 10% ग्रोथ चाहिए, तो it is in comparison to the base year. Base year हमने 2011-12 रखा है। हम ऐसा बेस ईयर नहीं रख सकते जहां पर कुछ एनॉमली एग्जिस्ट की थी, जैसे कि 2020 या 21 को we can not make a GDP base year, क्योंकि कोविड की वजह से वहां पर जीडीपी में बहुत ज्यादा डाउनफॉल आया था, right. Abnormally low rates of GDP वहां पर हमें देखने को मिलते हैं। एंड सिमिलरली 2008 को भी नहीं रखा जा सकता। तो 2011-12 पिछली एक्सरसाइज में एक आइडियल ईयर था जहां पे लेटेस्ट डाटा भी मौजूद थी और भारत की अर्थव्यवस्था की परफॉर्मेंस ठीक ठाक थी, नॉर्मल थी, ठीक है। तो these were normal years and consequently इसको बेस ईयर मान लिया। सिमिलरली यही इसी तरह से हमने इन्फ्लेशन को भी कैलकुलेट करने के लिए जो सीपीआई का बेस ईयर है, राइट, जो बेस प्राइसेस होते हैं सीपीआई, यानी कि इन्फ्लेशन, देखो इन्फ्लेशन क्या होता है, महंगाई, ठीक है। आपने अगर कैलकुलेट करना है कि ये पेन कितना महंगा हुआ है तो किसी चीज़ से कंपेयर करोगे ना कि आज अगर ये बीस रुपए का है तो मैं कैसे कहूँगा कि ये महंगा या कम है, मैं ऐसे कहूँगा कि अच्छा पिछले साल तो ये सिर्फ पंद्रह रुपए का था तो पाँच रुपये बढ़ गया, यानी कि पिछला साल मेरा बेस ईयर बन गया। तो महंगाई यानी कि इन्फ्लेशन यानी कि सीपीआई को कैलकुलेट करने के लिए भी हमारा बेस ईयर होता है। तो कौन सा बेस ईयर एप्ट है, right, to calculate inflation and other similar macro economic tools, इसमें भी ये Consumer Expenditure Survey हमारी काफी मदद करता है, राइट। तो सबसे पहला सवाल जो हमें इस डाटा से पता लग रहा है, ठीक है, जो Consumer Expenditure Survey का डाटा रिवील कर रहा है, वो क्या डाटा है वो भी बता देता हूं और इससे क्या हमें मालूम पड़ रहा है वो भी बता देता हूं। इसमें हमें देखने को मिल रहा है कि लोग, ठीक है, खाने के ऊपर रिलेटिवली खर्चा कम कर रहे हैं। यानी कि एक आम तौर पे मान लीजिए किसी की आमदनी एक महीने की दस हजार रुपये है, ठीक है, तो एक समय था जब इस दस हजार रुपये में से पाँच से छह हजार रुपये उसके खाने के ऊपर खर्च हो रहे थे and he was just remaining with approximately four thousand rupees, जिसमें वो अपने बच्चों को पढ़ाएगा, अपना ध्यान रखेगा, मेडिकल खर्चे you know fulfil करेगा, कपड़े लेगा, ये सब, ठीक है। लेकिन अब पता लग रहा है कि as a percentage of his total income the his expenditure on food is reducing, तो मुझे कमेंट सेक्शन में आप बताइए कि क्या ये अच्छी बात है कि बुरी बात है कि मान लीजिए आज की डेट में किसी की दस हजार इनकम है तो वो पांच से छह हजार खाने के ऊपर खर्च ना करके उसको खर्च करना पड़ रहा है तीन या चार हजार रुपए, ठीक है, एग्जाम्पल के रूप में आपको दिए। इस सिचुएशन को अच्छा माना जाता है, ठीक है। इसके पीछे रीजन ये है, ये चीज इस चीज को दर्शाती है कि देखो ऐसा नहीं कि लोगों ने खाना कम कर दिया, खा वो उतना ही रहे हैं, लेकिन फूड जो है वो अफोर्डेबल हुआ है in comparison to their income, and उनके पास ज्यादा पैसा है at their disposal to spend on other things like रोटी तो हो गई, कपड़ा एंड मकान, ठीक है। तो सेविंग इससे बढ़ सकती है, एजुकेशन के ऊपर बेटर खर्चा कर सकते हैं, ठीक है। कुछ पैसा बच गया तो बैंक में जमा कर सकते हैं, बैंक फर्दर इसको इकोनॉमी में सर्कुलेट कर देता है by giving loans to other people, right. तो this is a good thing. और इसमें हम अगर देखें, ठीक है, तो रूरल हाउस होल्ड की बात करें तो 1999 टू 2000 में ये खर्चा 59.4% था, अप्रॉक्सीमेटली 60% एक इंसान की जो you know आमदनी का हिस्सा था वो खाने पर खर्च हो जाता था, सिर्फ 40% रहता था दूसरी चीजों के लिए। तो उसमें आपने कहावत वो सुनी होगी कि नंगा नहाएगा क्या निचोड़ेगा क्या, तो वो वाली सिचुएशन हो जाती थी, राइट। एंड आज की डेट में ये 46.38% है, which is a good thing, right. Similarly urban areas की अगर हम बात करें तो 99 टू 2000 में ये 48.06% थी, a little less than 50%। आज की डेट में ये 40% से नीचे जा चुकी है, right. So 60% of the money being earned by an urban person वो वो दूसरे कामों में खर्च कर सकता है, बच्चों की पढ़ाई में, कपड़े में, रेंट में, यानी कि फ्यूल में भी, राइट। तो उसके पास you know avenues हैं अपने पैसे को दूसरे एरियाज में खर्च करके अपने ऊपर इन्वेस्ट करने के। So this is considered to be a good situation, ठीक है। तो ऐसा नहीं है कि फूड के ऊपर एक्सपेंडिचर अगर डिक्लाइन हुआ है ये बता रहा है कि ओहो लोगों ने खाना बंद कर दिया, नहीं, खा उतना ही रहे हैं, बस ये है कि उनकी इनकम रिलेटिव टू their खर्चा ऑन फूड वो इंप्रूव हो गई है और फूड भी रिलेटिवली अफोर्डेबल प्राइस में मिल रहा है। अब अगर हम खा क्या रहे हैं, खाने के अंदर थोड़ा और ड्वेल करें और जानने की कोशिश करें that what people are actually eating, ठीक है, तो इसमें भी बड़ी ही थोड़ी सी विचित्र हमें इंफॉर्मेशन और रेवलेशंस मिलती हैं, ठीक है। इसमें आपको लग सकता है कि लोग जो हैं वो शाकाहारी भोजन पसंद करते हैं, ठीक बात है यार, ये पर्सनल चॉइस है किसी की कि वो शाकाहारी होना चाहता है वो शाकाहारी हो सकता है, वीगन बनना चाहता है वो वीगन बन सकता है। अगर एग्स, राइट, एग्स या चिकन खाना चाहता है, बहुत लोग प्रेफर करते हैं, पसंद करते हैं, के एफ सी वे एफ सी बहुत कुछ आगे चल रहा है, अगर उनको वो पसंद है तो कर सकते हैं, बस हेल्दी रहें, ठीक है, ये चीज़ है, ठीक है। अनहेल्दी खाना, ये फास्ट फूड, पिज्ज़ा, बर्गर, इससे थोड़ा बच के रहें, ठीक है, बट खाना हेल्दी हो, आपका न्यूट्रिशन अंदर पूरा जाना चाहिए। तो इसमें हमें पता लगा है कि 1999 से 2000 में जो आपकी इनकम का काफ़ी बड़ा प्रोपोर्शन था, यानी कि 22%, खाने में बहुत कुछ आता है, खाने में सिर्फ ये चावल और आटा नहीं आता, दालें भी खरीदनी पड़ती हैं, सब्जियां भी खरीदनी पड़ती हैं, दूध, दही और वेजिटेबल्स भी होती हैं, राइट। तो आपका 22% हिस्सा, राइट, ये पूरा का पूरा किसमें खर्च हो रहा है? सीरियल्स पर, ठीक है। ये रूरल हाउस होल्ड की मैं बात कर रहा हूं कि 22% हिस्सा ये आटा और चावल पे खर्च हो रहा है, लेकिन आज की डेट में ये सिर्फ 4.91% है, वन फोर्थ हो चुका है ये, ठीक है। तो ये चीज क्या बता रही है, लोग सीरियल से शिफ्ट हो रहे हैं कि फूड में आटा और चावल से शिफ्ट होकर दूसरी चीजों की तरफ जा रहे हैं। अर्बन हाउस होल्ड में भी इसी तरह का ट्रेंड है, यहाँ पर 12% हुआ करता था इन 1999 टू 2000, अब सिर्फ 3.64% है। तो अर्बन एरिया के लोग भी milk, eggs, protein, fish, chicken, ये सब चीजें कंज्यूम कर रहे हैं, ठीक है। तो सीरियल के ऊपर हमारा जो खर्चा है ये अच्छा खासा डिक्रीज हो गया और लोग दूसरी चीजों की तरफ जा रहे हैं, egg, fish, meat, fruits, vegetables, right. तो पहले किसी टाइम पर इनके ऊपर जो एक्सपेंडिचर हुआ करता था ये काफी कम होता था, ठीक है। ये कितना होता था? 11.21% होता था इन चीजों पर इन 1999 टू 2000। तो रूरल हाउस होल्ड में अब ये 14% हो गया, यानी कि खर्चा थोड़ा है इंक्रीज हुआ है। सिमिलरली अर्बन एरिया में पहले ये लगभग 10.7% होता था, मार्जिनल इंक्रीज यहां पर भी हमें देखने को मिला है, राइट। तो फूड के ऊपर खर्चा कम हो रहा है, लेकिन फूड की ईटिंग हैबिट्स लोगों की इंप्रूव हो रही है, ठीक है। तो दोनों ही प्लस प्लस अच्छी अच्छी चीजें हो रही हैं यहाँ पर, ठीक है, as per this particular survey. अब इसी के साथ साथ यहाँ पर ना एक बहुत बड़ा सवाल आता है, अगर आप लोग इकोनॉमी के थोड़े बहुत जानकार हैं तो आपको कुछ चीजें पता होंगी, ठीक है। वो ये है कि महंगाई को कैलकुलेट करने के लिए हमारी सरकार कंज्यूमर प्राइस इंडेक्स, ठीक है, सीपीआई इन्फ्लेशन के इंडेक्स को कैलकुलेट करती है। इस सीपीआई में कुल मिलाकर 299 आइटम्स होती हैं और हर आइटम को उसकी इंपॉर्टेंस के हिसाब से वेटेज दी जाती है, ठीक है। फॉर एग्जांपल फर्ज कीजिए कि जैसे खाना है, खाना हम सब लोग खाते हैं और अगर खाने के प्राइस में उतार चढ़ाव होता है तो वो सबको इंपैक्ट करेगा। ऑन द अदर हैंड कुछ इलेक्ट्रॉनिक आइटम्स है, लेट्स से एप्पल का आईफोन है, ठीक है, एप्पल का आईफोन लिमिटेड लोग यूज करते हैं, तो एक एप्पल के आईफोन के प्राइसेस में लेट्स से दो हजार रुपए का जंप आ गया या ट्वेंटी परसेंट इंक्रीज हो गया और खाने के प्राइस ट्वेंटी परसेंट इंक्रीज हो गए, या चलो इसको भी छोड़ो, अगर खाने में प्राइस मान लो दस परसेंट राइज हो गया और एप्पल के आईफोन में थर्टी परसेंट प्राइस हाइक हो गया, तो जो महंगाई का स्तर है वो एप्पल के आईफोन से इतना इंपैक्ट नहीं होगा, वो खाने के प्राइस से ज्यादा इंपैक्ट होगा because it is being consumed by everyone, ठीक है। एप्पल का आईफोन तो इक्का दुक्का लोग कंज्यूम करते हैं थोड़े बहुत, ठीक है, बहुत से लोग तो ईएमआई पे लेके <laughs> करते हैं, ठीक है। तो ज्यादातर लोगों के पास नॉर्मल एंड्रॉइड फोन ही होते हैं, ठीक है, मेजॉरिटी ऑफ द पॉपुलेशन के पास। तो सीपीआई इन्फ्लेशन में ये जो 299 आइटम्स हैं इनको इनकी वेटेज के हिसाब से डाला जाता है, राइट। तो जितनी ज्यादा जरूरी चीज है उसके प्राइस में अगर उतार चढ़ाव आ गया तो वो महंगाई को ज्यादा इंपैक्ट करेगी, तभी फूड के प्राइस के उतार चढ़ाव से महंगाई ज्यादा बढ़ जाती है या घट जाती है, राइट। <clears throat> तो इसमें अब ये कहा जा रहा है कि क्योंकि हमारे कंजम्पशन पैटर्न में चेंज आया है, ठीक है, तो यहाँ पर ये जो बास्केट है और इसमें जो वेटेज है, ठीक है, ये किसके बेसिस पे है, कंजम्पशन पैटर्न के बेसिस पे। जैसे कि आपको मैंने ये कंबाइंड सीपीआई कंबाइंड की कुछ वेटेज दिखाई है और ये वेबसाइट, ठीक है, ये मिनिस्ट्री की वेबसाइट से उठाकर ये डाटा निकाला है। तो इसमें देखो जैसे फूड और बेवरेज को मैक्सिमम वेटेज दी गई है क्योंकि it is consumed by many people. क्या करते हैं लोग, चाय पियेंगे विच इज बेवरेज और रोटी वगैरह खाएंगे, ठीक है, तो 45.86% कंबाइंड सीपीआई में ये वेटेज दी गई है, ठीक है। सिमिलरली मिसलेनियस के अंदर जैसे एजुकेशन और बाकी चीजें, इन पे भी खर्चा हो जाता है, it is 28.3%। Housing, right, ये रेंट जो पे करना पड़ता है ये भी आपकी इनकम का अच्छा खासा परसेंटेज बन जाता है, इसको 10% हिस्सा दिया है एंड सो ऑन, ठीक है, बाकी की भी इस तरह से चीजें हैं, राइट। तो इसमें जानकारों और एक्सपर्ट्स का कहना है कि क्योंकि रीसेंट कंजम्पशन सर्वे हमें बता रहा है कि हमारे कंजम्पशन पैटर्न अब वो नहीं रहे जो 2011-12 में हुआ करते थे, अब ये पैटर्न चेंज हो गए हैं। जैसे कि रूरल एरियाज में हम सीरियल के ऊपर you know क्या कर रहे हैं, सीरियल के ऊपर हम 4.91% खर्चा कर रहे हैं अब, अभी आपको दिखाया मैंने टेबल, राइट। लेकिन सीपीआई रूरल बास्केट में जैसे सीपीआई कंबाइंड निकलती है, सीपीआई अर्बन और सीपीआई रूरल भी निकलती है। सीपीआई रूरल में सीरियल और दूसरे प्रोडक्ट्स को 12.35% की वेटेज दी हुई है, राइट। तो अगर हमारा कंजम्पशन पैटर्न ही चेंज हो गया है तो it's time, it's high time कि हम इन चीजों को अपडेट करें, क्योंकि देखो इससे होता क्या है कि सीरियल में हमारी कंजम्पशन कम है, चावल और गेहूं हम कम खा रहे हैं, हम दूसरी चीजें ज्यादा खा रहे हैं, लेकिन चावल और गेहूं के प्राइस के बढ़ने से जो सीपीआई के हिसाब से हमारी इन्फ्लेशन निकलेगी उसका आभास ज्यादा महसूस होगा, गिवन जो अभी पैरामीटर्स हम यूज करते हैं, लेकिन उसका इंपैक्ट नहीं उतना होगा क्योंकि चावल हम खा ही नहीं रहे। ये वही बात होगी कि आप मान लो कि एप्पल का फोन अगर महंगा हो भी गया, हम यूज ही नहीं कर रहे, हमें क्या फर्क पड़ता है। तो अगर चावल और गेहूं पे हमारा पांच परसेंट पैसा ही जाता है, तो अगर उसमें मान लो थोड़ा सा उतार चढ़ाव हो गया तो उतना फर्क नहीं पड़ेगा जितना तब पड़ता अगर हम अपनी इनकम का बारह प्रतिशत हिस्सा चावल और आटे पर खर्च करते, ठीक है। तो इससे कहीं ना कहीं ये मैसेज जा रहा है कि आरबीआई को जो आंकड़ा मिल रहा है वो कहीं ना कहीं फ्लॉड है आज की डेट के हिसाब से। और आरबीआई देखो क्या करते हैं, मॉनेटरी पॉलिसी कमेटी क्या करती है, मॉनेटरी पॉलिसी कमेटी को महंगाई स्तर कंट्रोल करने के लिए रेपो रेट को कंट्रोल करना पड़ता है, जिसका मतलब ये है कि अगर आरबीआई को लगता है कि महंगाई बढ़ गई है तो वो रेपो रेट को क्या करेगा, बढ़ा देगा। रेपो रेट के बढ़ने से क्या होता है कि जितने बैंक्स हैं ये भी अपने रेट ऑफ इंटरेस्ट को इंक्रीज कर देते हैं। अब जब आपको पता लगता है कि बैंक का रेट ऑफ इंटरेस्ट बढ़ गया तो आप क्या करोगे कि अच्छा बैंक ज्यादा ज्यादा रेट ऑफ इंटरेस्ट दे रहा है, चलो दो लाख रुपए की एफडी करा देता हूं, ठीक है, बाप दादा का बचा हुआ पैसा है, सेविंग्स है मेरी, तो ठीक है इसकी एफडी करा देते हैं, पांच साल बाद अच्छा खासा इंटरेस्ट मिल जाएगा, बेटे की शादी करा देंगे या बच्चों की पढ़ाई पे खर्च कर देंगे। तो हमारा जो अदरवाइज डिस्पोजेबल पैसा था जो हमारे हाथ में था, जिसको शायद हम खर्च भी कर देते, तो वो कहीं ना कहीं अब एफडी में चला जाएगा, यानी कि मार्केट से खींच जाएगा, ठीक है। अदरवाइज हमने क्या करना था, अगर जनरली ये माना जाता है मैक्रो इकोनॉमिक लेवल पर कि इस पैसे को शायद हम थोड़ा थोड़ा खर्च कर देते, ठीक है, घर पे है तो वो कुछ न किसी ना किसी चीज पर खर्च हो जाना था, बट अब वो एफडी में चला गया, ठीक है।
और दूसरी तरफ अगर मान लो आप उद्यम कर रहे हैं, ठीक है, तो आपने, आपको पता लगा कि लोगों की ना डिमांड बहुत है, ठीक है, अंडे बहुत खा रहे हैं आजकल लोग, एक पोल्ट्री फार्म खोलता हूँ, पोल्ट्री फार्म के लिए लेट्स से आपने कहा कि एक लोन लेता हूँ, ठीक है, मेरा एक छोटा पोल्ट्री फार्म है, इसको थोड़ा और एक्सपैंड करता हूँ, let's take a loan, right. तो आपका प्लान था कि आरबीआई बैंक से, किसी भी बैंक से लोन लेना आपने। अब दो चीजें हुई, एक मार्केट से पैसा सर्कुलेशन में थोड़ा कम हो गया क्योंकि रेपो रेट के बढ़ने से, बैंक के रेट ऑफ इंटरेस्ट बढ़ने से वो बैंक्स में चला गया, लॉक हो गया, ठीक है। तो और दूसरी तरफ क्योंकि ये पैसा लॉक हो गया तो लोगों में भी डिमांड कम होगी, राइट। प्लस आपको भी पता लग गया कि पहले जो लोन मिलना था अब वो लोन थोड़ा महंगा मिलेगा, तो आपने भी अपना प्लान पोस्टपोन कर दिया। तो यानी कि एक पोल्ट्री फार्म पे लेट से आपने दो हेल्पर्स भी अपॉइंट किए हुए थे और नया पोल्ट्री फार्म या इसकी एक्सपेंशन में आपने तीन और को हायर करना था, ठीक है। और ये क्या है, जब एक नया पोल्ट्री फार्म बना तो वो इकोनॉमिक ग्रोथ मानी जाएगी कि नहीं मानी जाएगी, कमेंट्स में बताइए, राइट। तो ये ग्रोथ होनी थी, लेकिन अब बैंक के रेट के बढ़ने से ये पोल्ट्री फार्म आप नहीं बनाएंगे, इनको नौकरी भी नहीं मिलेगी। तो एम्प्लॉयमेंट और इकोनॉमिक ग्रोथ के ऊपर आरबीआई के इस डिसीजन का बहुत बड़ा इंपैक्ट होता है। और अगर आरबीआई गलत डाटा के बेसिस पे ये डिसीजन लेगा तो ये हमारी इकोनॉमी की सेहत के लिए घातक साबित हो सकता है, right. So consequently it's time, and विशेषज्ञ भी यही कह रहे हैं कि इट्स टाइम कि हम इस डाटा को इंप्रूव करें और अपडेट करें, ठीक है। इसी के साथ साथ इंप्यूटेड और नॉन इंप्यूटेड वैल्यूज को अगर हम देखेंगे तो उससे हमें इनइक्वालिटीज के बारे में पता लगता है और ये चीज सामने आ रही है कि जो सरकार द्वारा सब्सिडीज दी जाती हैं वो थोड़ी सी कहीं ना कहीं मिसडायरेक्ट हो रही हैं, right. Imputed non imputed monthly per capita consumption expenditure का क्या मतलब है? देखो, एनएसओ जो है <clears throat> ये एक इंसान का मंथली खर्चा इसने निकाला, प्लस कुछ ऐसे भी स्कीम्स होती हैं जैसे मान लो कि मैं दस हज़ार रुपये मेरी आमदनी है, उस दस हज़ार रुपये में मैं अपना कुछ ना कुछ खर्चा कर रहा हूँ, फूड पे खर्चा हो रहा है, ठीक है, एजुकेशन यानी कि मिसलेनियस आइटम पे खर्चा हो रहा है, राइट। लेकिन फ्यूल की जब बात आती है तो ठीक है, अपने स्कूटर में पेट्रोल तो मैं खुद भरवा रहा हूँ, लेकिन जो भी मेरी गृहिणी है उसको जो सिलेंडर आ रहा है वो सिलेंडर किसी गवर्नमेंट स्कीम या सब्सिडी के तहत आ रहा है, राइट। तो इसमें क्या है कि अदरवाइज लेट से मेरा खर्चा जो है ओवरऑल दस हजार रुपये, दस हजार चार सौ रुपये है, ठीक है, लेकिन इसमें हजार रुपए का सिलेंडर जोड़ दो, एज्यूम कर रहे हैं हम, एग्जैक्ट वैल्यू नहीं, एज्यूम कर रहे हैं, तो ये ग्यारह हजार चार सौ हो गया। तो दिस इज नाउ कॉल्ड, जब मैंने अदरवाइज अगर स्कीम ना होती तो मेरे को ये खर्चा खुद करना पड़ना था, स्कीम की वजह से मिल गया, ठीक है, तो नेट मेरी कंजम्पशन तो हो ही रही है ना। तो अगर ये स्कीम ना होती और फिर मेरा खर्चा क्या होता मेरी एक्चुअल कंजम्पशन का, उसको कहते हैं इंप्यूटेड वैल्यू, ठीक है। कि मान लो मैं स्टूडेंट हूं, मैंने कॉपी पेन सब कुछ ले लिया, लेकिन ये जो मार्कर है इसकी जरूरत है मुझे, ये मुझे स्टडी आई क्यू प्रोवाइड कर रहा है, ठीक है। तो ये मेरी इंप्यूटेड वैल्यू की के अंदर, imputed monthly per capita expenditure के अंदर ये मार्कर की वैल्यू जुड़ जाएगी, ठीक है। तो इसमें ये पता लग रहा है कि एक्चुअली अगर हम इंप्यूटेड वैल्यू का असर देखें तो इसमें हो रहा है कि जीरो टू फाइव परसेंट फ्रैक्टाइल जो है, फ्रैक्टाइल का मतलब है कि लेट्स से अगर मैं आपको बताऊं कि जीरो टू फाइव परसेंट का मतलब है बॉटम फाइव परसेंट लोग, ठीक है। सेवेंटी टू एट्टी परसेंट फ्रैक्टाइल का मतलब है कि ये जो जीरो टू हंड्रेड परसेंट में लोगों को डिवाइड कर दो ना आर्थिक आधार पर, तो ये जो दस परसेंट की ब्रैकेट में जो लोग आ रहे हैं, सत्तर परसेंट से लेकर अस्सी परसेंट के बीच की ब्रैकेट में ये दस परसेंट में जो लोग आ रहे हैं इनकी बात कर रहा हूं, तो जीरो टू फाइव परसेंट को सबसे कम फायदा हो रहा है एब्सोल्यूट टर्म्स में इन टर्म्स ऑफ सब्सिडीज। इनको सब्सिडी की फॉर्म में पर ऑन एन एवरेज सिर्फ अठासठ रुपए मिल रहे हैं, जबकि सेवेंटी टू एट्टी परसेंट वाली ब्रैकेट में जो कि ऊपर है काफी जीरो टू फाइव परसेंट से, इनको मिल रहे हैं तिरानवे रुपए, राइट। और जो टॉप फाइव परसेंट है नाइन्टी फाइव टू हंड्रेड परसेंट, इनको मिल रहे हैं अप्रोक्सीमेटली अस्सी रुपए, ठीक है, हैं तो कम लेकिन तब भी अठासठ से ज्यादा ही है, राइट। तो ये कहीं ना कहीं हमें इंडिकेशन कर रहा है कि सब्सिडीज मिसडायरेक्ट हो जाती हैं। हाँ, ये जरूर है कि अगर हम परसेंटेज वाइज कैलकुलेट करेंगे कि सब्सिडी मिलने के बाद किसी की आमदनी में या खर्चे में कितना फर्क हो रहा है, राइट, तो मान लो जब किसी की मान लो खर्चा ही लेट से खर्चा ही सौ रुपए है, ठीक है, तो उसको एक सौ अठासठ अठासठ रुपए जब उसको मिले तो this is a rise of sixty eight percent, example दे रहा हूं। ऑन द अदर हैंड ये जो सेवेंटी टू एट्टी परसेंट फ्रैक्टाइल है इसका खर्चा हजार रुपए है, ठीक है, तो इनको तिरानवे रुपए मिले, ये वन परसेंट भी नहीं है फिर, ठीक है, ninety three is not even one percent, less than one percent, है ना। ये चीज समझ आ गई ना आपको, ठीक है। अगर ये नहीं, ये देखो ninety three right divided by one thousand, right, तो ये अप्रोक्सीमेटली टेन परसेंट, not sorry one percent नहीं, टेन परसेंट के करीब होगा, लेकिन यहाँ पर सिक्सटी एट परसेंट हो रहा है। और अगर किसी के टॉप फाइव परसेंट में दस हजार है तो भले ही उनको अस्सी रुपए मिल रहे हैं, इनकी परसेंटेज चेंज कम होगी, ठीक है। आई होप ये पॉइंट आपको समझ आ गया है कि एब्सोल्यूट टर्म्स में जीरो टू फाइव परसेंट फ्रैक्टाइल को सबसे कम पैसा मिल रहा है, लेकिन हाँ जंप इनमें अच्छा खासा आ रहा है, इनकी आमदनी का या इनके खर्चों का चेंज का परसेंटेज ज्यादा है, ठीक है। लेकिन जरूरत यह है कि अगर हमने इक्वालिटी बनानी है, ठीक है, थोड़ा इक्विटेबल डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ रिसोर्सेज करना है, जो कि हमारी सरकार के directive principles of state policy के तहत भी एक कॉन्स्टिट्यूशनल ऑब्लिगेशन भी है, although not legally enforceable but still it is a directive principle, तो उस केस में हमें सब्सिडीज को थोड़ा सा रिवैम्प करने की जरूरत है और टारगेटेड बेनिफिशियरीज को और अच्छे से आइडेंटिफाई करने की जरूरत है, ठीक है। तो ये फोर्थ पॉइंट है जो इससे पता लग रहा है। एंड फिफ्थ पॉइंट बता रहा है कि हमारे ओवरऑल भारत में रीजनल वेरिएशंस बहुत ज्यादा है between the states as well as between rural and urban areas. For example nine states ऐसी हैं जहां रूरल और urban average per capita consumption spending जो है it is below national levels. ये नाइन स्टेट्स कौन सी हैं? सबसे पहले West Bengal, then Uttar Pradesh, then Odisha, Meghalaya, Madhya Pradesh, Jharkhand, Chhattisgarh, Bihar and Assam. यहां 57% रहती है कंट्री की पॉपुलेशन, लेकिन नेशनल एवरेज से कंजम्पशन एक्सपेंडिचर इनका कम है, यानी कि स्टैंडर्ड ऑफ लिविंग भी ऑब्वियसली उससे कम हो जाता है, ठीक है। एंड अलोंग विद दैट अगर हम राइट। पांच दूसरे स्टेट्स और यूनियन टेरिटरीज को देखें जैसे लक्षद्वीप, लद्दाख, जे एंड के, दादर नगर हवेली और मणिपुर, तो इसमें जो urban average monthly per capita expenditure है ये national urban average monthly per capita expenditure से कम है, ठीक है। तो रीजनल इनइक्वालिटी हमें नजर आ जाती है एंड द प्रॉब्लम इज के आधी से ज्यादा पॉपुलेशन एंड ऐसी स्टेट्स में रह रही है जहां पर स्थिति थोड़ी सी खराब है। मोर ओवर अगर हम कंपेयर करें हर स्टेट के रूरल और अर्बन को, ठीक है, तो जो परसेंटेज है, जो परसेंटेज है आप क्लियरली देख सकते हैं कि रूरल में एक्सपेंडिचर लेवल थोड़ा कम है, तो कुछ स्टेट्स हैं जिसमें एबनॉर्मली बहुत ज़्यादा खर्चा हो जाता है in rural in comparison to urban, right. तो ये भी एक इनइक्वालिटी को हाईलाइट करता है, ठीक है। तो काफ़ी कुछ रिवील हो रहा है इस डाटा से, और जो यूपीएससी एस्पिरेंट्स हैं उनको मैं बताना चाहूँगा कि अब इस वीडियो को हम यहाँ पर वाइंड अप कर रहे हैं, ठीक है। उम्मीद करता हूँ कि जो पांच पॉइंट्स निकल के आए, खासकर ये इन्फ्लेशन वाला पॉइंट, इससे आपको you know काफ़ी इंसाइट्स मिली हैं जिससे कि you are in a better position to understand कि what is the impact of these survey on policies, right. तो ऐसा एक क्वेश्चन देखो, ये एग्जाम में आपसे पूछा जा सकता है। National household consumption survey expenditure survey of 2022-2023 के बारे में पूछा गया है। ये कह रहा है कि it is conducted once in every five years by NSO. Recent survey reveals that Indians both in urban and rural India have more money to spend on things other than food in comparison to 25 years ago, यानी कि 99 2000 के साल में, ठीक है। इसका आंसर मुझे कमेंट सेक्शन में बताइएगा, right. And the correct answer to this question is option C. दोनों ही करेक्ट है, हमने इसके बारे में पढ़ ही लिया था। और जाने से पहले आप सभी को मैं बताना चाहूंगा कि अगर आप फुल फ्लेजेड यूपीएससी की प्रिपरेशन कर रहे हैं and your target year is 2025 और 2026, we have two batches for you. For 2025 students हमारा फ्रेश बैच स्टार्ट हुआ था 26 फरवरी को, ठीक है। तो इसमें देखो इंग्लिश बैच में मैंने ही क्लासेस ली थी जहां पर हमने जीएस पेपर की डिस्कशन कर ली है, नोट्स कैसे बनाने हैं उसको बच्चों के साथ मिलकर एक एक्सरसाइज की थी which people have really appreciated and बिल्कुल चार पेज पांच पेज के नोट्स को कैसे एक ए फोर शीट में कंडेंस किया जा सकता है उसको हमने सिखाया था, राइट। एंड अब उनका पॉलिटी स्टार्ट होने वाला है by Diwakar sir, right. Similarly bilingual, यानी कि जिस तरह से हम बातचीत कर रहे हैं कि कंटेंट इंग्लिश में है लेकिन एक्सप्लेनेशन में हिंदी इंग्लिश मिक्स हो रहा है, तो ये बैच में भी ओरिएंटेशन चली एंड अब उनका ज्योग्राफी स्टार्ट होने वाला है बाय प्रितेश मातुरकर सर। तो इस बैच के अंदर आपकी सारी प्रिपरेशन होलिस्टिकली होगी, यानी कि आपको प्रीलिम्स की पूरी तैयारी करवाई जाएगी, आपका फाउंडेशन अच्छे से बनाया जाएगा, प्रीलिम्स के लिए आपको क्रैश कोर्स किसी भी एक्स्ट्रा चार्ज के बिना प्रोवाइड करवाया जाएगा with comprehensive test series, e booklets and other things, right. और इसमें 22,499 का ये कोर्स है अगर आप CSLIVE कोड यूज करते हो at the time of checkout, ठीक है। तो इसमें लाइव क्लासेस तो देखो रहेंगी, उसी के साथ साथ हैंड रिटन नोट्स हम ही आपको बना के देंगे, राइट। लेकिन खुद के नोट्स बनाए कैसे जा सकते हैं इसकी ट्रेनिंग पूरी दी जाएगी ताकि उन हैंड रिटन नोट्स को आप अपने हिसाब से और पॉलिश कर सकें। मेंटरशिप एक बहुत इंपॉर्टेंट फीचर है इसका, क्योंकि देखो महाभारत के युद्ध में अर्जुन भी एक बार उनकी, उन्होंने भी हथियार एक तरीके से उनके हाथ कांपने शुरू हो गए थे, देखकर कि मेरा सामना किन के साथ हो रहा है, मेरे सगे संबंधियों के साथ। तो भगवान श्री कृष्ण ने ना केवल उनको मोटिवेट किया, उनको रास्ता भी दिखाया युद्ध जीतने का। ठीक है, तो हमारे जीवन में बड़ी बड़ी जंगों को जीतने के लिए एक मेंटोर का होना बहुत आवश्यक है। आप में से कई कैंडिडेट्स ऐसे हो सकते हैं जिनके सगे संबंधी या परिवार में कोई इस एग्जाम की अच्छी खासी जानकारी रखता है और हर स्टेप पर आपको सही गाइड कर रहा है। लेकिन सच्चाई ये है कि आज भी बहुत से हमारे बच्चे गांव और छोटे कस्बों में तैयारी कर रहे हैं और उनको इस मेंटरशिप का अभाव है। दिल्ली आने के लिए वो अफोर्ड नहीं कर सकते। तो स्टडी आईक्यू ने इनिशिएटिव लिया है कि हम आप तक पहुंचेंगे। तो इस बैच में हमारे ये मेंटोर्स आपके साथ लगातार संपर्क बनाकर रखेंगे। आपकी डेली प्रोग्रेस, आपकी सिचुएशन क्या है, किस तरह से आप और खुद को इंप्रूव कर सकते हो, स्ट्रैटेजी क्या बनाई जा सकती है, कैसे क्लासेस में और अटेंशन दी जा सकती है, ये सारी चीज़ें इन मेंटोर्स के साथ आप दिल खोल के डिस्कस कर सकते हैं, राइट। प्रीलिम्स का और मेंस का crash course free of cost है, टेस्ट सीरीज भी फ्री ऑफ कॉस्ट है, लाइव क्लासेस हो रही हैं, डेली आंसर इवैल्यूएशन होगी आपकी, चेक होके आपको मिलेगा, इनपुट्स मिलेंगे आपको इंप्रूवमेंट के लिए, राइट। एंड एमसीक्यूज भी वीकेंड पे आपके उसका भी टेस्ट होगा ताकि आपको सॉल्व आंसर कैसे सॉल्व करना है उसके बारे में पता लग जाए। एक और चीज, अगर आपका प्रीलिम्स क्लियर हो जाता है, ठीक है, तो आपको फ्री मेंस रेजिडेंशियल प्रोग्राम मिलेगा, जिसका मतलब ये है कि देखो आप दिल्ली आना अफोर्ड नहीं कर सकते, कोई बात नहीं, आप आइए हमारी फैसिलिटी में रहिए, आपको कोई रेंट नहीं देना, खाने पीने की टेंशन नहीं लेनी, हम आपको सारा प्रोवाइड करेंगे, वाईफाई, लाइब्रेरी सब कुछ हमारा रहेगा। आपको सिर्फ पढ़ाई करनी है। हम जो क्लासेस यहाँ पर हमारे दिल्ली एनसीआर के सेंटर में लगाएंगे वहाँ पर टाइमली आना है, हमारे साथ डिस्कशन करनी है, राइट, और मेहनत करनी है, ठीक है। इस चीज से जो लोगों ने प्री क्लियर किया है उनको एक्स्ट्रा अटेंशन मिलेगी and there will be better chance of them cracking the exam, right, and that is our purpose. In case कोई सी रीजन से कोई दिल्ली नहीं आ सकता या अगर आपका प्री नहीं क्लियर हुआ, घबराना नहीं है, ऑनलाइन क्लासेस के माध्यम से हम लगातार संपर्क में रहकर आपकी अच्छे से प्रिपरेशन करवाते रहेंगे, ठीक है। वो इंटरेक्शन जो लाइव क्लासेस के थ्रू होती है वो होती रहेगी और ऑब्जेक्टिव ये रहेगा कि जब भी आपका प्री क्लियर हो तब मेंस भी क्लियर हो, ठीक है। तो ये हमारा 2025 का प्लान है। 2026 में उन कैंडिडेट्स को सजेस्ट करूंगा, उसका भी लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। इसको हम लॉन्ग टर्म बैच कहते हैं। दरअसल ऐसा है कि जो वर्किंग प्रोफेशनल्स और कॉलेज गोइंग स्टूडेंट्स हैं वो दिन में हो सकता है चार घंटे दे पाए और फुल टाइमर हो सकता है आठ घंटे दे पाए, ठीक है। तो एक आउटपुट निकालने के लिए अगर तीन सौ पैंसठ दिन आठ घंटे वाला कोई निकाल रहा है तो चार घंटे वाले को सेम आउटपुट निकालने के लिए दो साल लग सकते हैं, ठीक है। तो इसलिए मैं वर्किंग प्रोफेशनल्स और कॉलेज गोइंग स्टूडेंट्स को सजेस्ट करता हूं कि 25 की जगह 2026 को अपना टारगेट ईयर आपको बनाना चाहिए, ताकि फर्स्ट अटेम्प्ट में आप कॉन्फिडेंस के साथ अपना पेपर दें।
हाफ हार्टेड तैयारी से कुछ फायदा नहीं होता, उल्टा डिस्करेजमेंट हो जाती है, राइट। तो उस सिनारियो में 2026 का जो लॉन्ग टर्म बैच है हमारा, हमने उसको इस हिसाब से डिजाइन किया है कि जो चार सबसे कोर सब्जेक्ट्स हैं, polity, history, geography plus environment and economy, इसकी बेसिक्स क्लासेस होती हैं और फिर एडवांस क्लासेस होती हैं, जिसकी मदद से क्लासेस में आपको मैक्सिमम चीजें करवा दी जाती हैं। घर पे जाके पढ़ने का बर्डन आपका कम रहता है। अगर क्लासेस में ध्यान से सुनने के बाद हमारे ही द्वारा दिए गए हैंड रिटन नोट्स से रिविजन करते हुए आप घर पे जाके आधा पौना या मैक्सिमम एक घंटा भी दे देंगे, उससे भी आपकी जीएस की बहुत अच्छी और सॉलिड प्रिपरेशन हो जाएगी, राइट। सो दोनों ही कोर्सेज पे आज के दिन एडिशनल डिस्काउंट आपको मिल रहा है। यूजुअल डेज पे CSLIVE कोड जो आप यूज करते हो उससे आपको हाईएस्ट डिस्काउंट मिलता है। आज के दिन में इससे और ज्यादा डिस्काउंट आपको इसी कोड को इस्तेमाल करने से मिल जाएगा। तो इसको यूज कीजिए और मैं आप सभी से बहुत जल्द क्लासेस में मिलूंगा। ये वीडियो पसंद आया हो तो इसको लाइक करना ना भूलिएगा and do share this video as much as you can among your friends as well. Wish you all the best. Thank you so much.
StudyIQ IAS, अब तैयारी हुई अफोर्डेबल।